नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अतुल श्रीवास्तव और स्वागत है आपका Nexus GS में। current affair series 2021 2021 UP PCS prelims 2021 के लिए आपका ये करंट अफेयर्स की सीरीज़ है। और इस पूरी की सीरीज़, पूरी की पूरी सीरीज़ में आपको ये देखने को मिलेगा कि क्या आपने करंट अफेयर्स पढ़ा है, क्या एग्जामिनेशन में पूछा जाता है और किस तरह के क्वेश्चन जो है आपके एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं और किस तरह से चीज़ें आप पढ़ते हैं। ठीक है, तो हर एक चीज़ आपको बताई जाएगी इस पूरी की पूरी सीरीज़ में। और चलिए शुरुआत कर देते हैं। आ, पहला क्वेश्चन है, क्या है पहला क्वेश्चन? देखिए, ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन के बारे में है। छः छब्बीस जनवरी 2021 को गणतंत्र दिवस परेड में मुख्य अतिथि होने की बात इनकी कही गई थी। और इसके पहले कितने ब्रिटिश प्रधानमंत्री भारतीय गणतंत्र दिवस में मुख्य अतिथि रह चुके हैं? खैर, इसके पहले एक बार ही रह चुके हैं और इस बार ये भी नहीं आए थे और इनका आना कैंसिल हो गया था। चलिए नेक्स्ट पॉइंट है, अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस के बारे में बात करें तो चार ऑप्शंस हैं आपके सामने। तो अंतर्राष्ट्रीय प्रवासी दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है एटीन्थ ऑफ दिसंबर को। फर्स्ट ऑप्शन इसका सही होगा। अल्पसंख्यक अधिकार दिवस के बारे में बात करें, ये बहुत पूछा जाता है, 18 दिसंबर को मनाया जाता है ये। नेक्स्ट है, 13 दिसंबर 2020 को नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वेक्षण मतलब N H F S five के आंकड़ों के अनुसार किस राज्य में 69% बच्चे व 63% महिलाओं में खून की कमी है? तो किसमें है सबसे ज़्यादा? आपको पता ही होगा कि बिहार में सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम होती है, तो बिहार इसका आंसर सही होगा। नेक्स्ट है, पच्चीस हज़ार अट्ठानवे करोड़ रुपए का रिकॉर्ड मुनाफा कमाकर चौंसठ साल में सबसे ज़्यादा कमाई किसने की है? तो किसने की है? ये आपने कमाई की है एलआईसी ने। बहुत जल्द इसका आईपीओ रिलीज़ होने वाला है और होपफुली इस साल दिसंबर में के आसपास इसका आईपीओ जो है आएगा, जहां तक न्यूज़ में आया था। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस के बारे में बात करें तो राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस जो है वो आपका 14 दिसंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट है, 13 दिसंबर 2020 को संसद हमले की 19वीं वर्षगांठ के अवसर पर द शौर्य अनबाउंड पुस्तक का हिंदी संस्करण समुंदर सभावे बूंद का विमोचन किसने किया है? तो ये आपका विमोचन किया है ओम बिरला ने। नेक्स्ट है, किस केंद्रीय बल ने विजय दिवस के अवसर पर सीमा पर बैटल रिले दौड़ का आयोजन किया? तो किसने किया था? ये किया था बीएसएफ ने। तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है बहुत ज़्यादा। 14 दिसंबर 2020 को किसने लॉन्च की सैटेलाइट आधारित सर्विस जिससे समुद्र में भी अब मिलेगा नेटवर्क? तो कौन है? बीएसएनएल। देखिए, जो इंपॉर्टेंट होगा वो मैं स्वयं आपको बता दूंगा कि हाँ ये ज़रूरी है और ये आपको नोट डाउन करना है या फिर आपके एग्जामिनेशन ओरिएंटेड है। बाकी चीज़ें तो बहुत सारी हैं। अंतर्राष्ट्रीय स्वयंसेवक दिवस के बारे में बात करें, ये नहीं पूछा जाता है बहुत ज़्यादा, लेकिन फिर भी आपको आंसर बता देता हूँ, 5 दिसंबर। नेक्स्ट है, भूमि बोल अलाईदेश कौन थे जिनके दिन जन्म दिवस पाँच दिसंबर को विश्व मृदा दिवस के रूप में मनाया जाता है? इन्वायरमेंट से रिलेटेड है, पूछा जा सकता है। फिलहाल ये जो रहे हैं वो थाईलैंड के राजा रहे हैं। नेक्स्ट है, सशस्त्र सेना झंडा दिवस के बारे में बात करें तो ये आपका सात दिसंबर को मनाया जाता है, इंपॉर्टेंट है। प्रोफेसर नरेंद्र सिंह कमानी का संबंध किस क्षेत्र से था जिनका हाल ही में निधन हो गया? तो इनका संबंध जो है वो फाइबर ऑप्टिक्स से है। नेक्स्ट है, भारत रूस पासेक्स नौसैन्य अभ्यास का आयोजन किस स्थान पर किया गया? ये क्लास में बहुत बार डिस्कस हुआ है, Nexus GS वाली क्लास में बहुत डिस्कस डिस्कस हुआ है इसके बारे में। इसका आंसर होगा सी, इंपॉर्टेंट भी है। मध्य प्रदेश की किस शहर को यूनेस्को की विश्व धरोहर शहरों की सूची में शामिल किया गया? तो ये भी आपका महत्वपूर्ण है और ये आपका ग्वालियर और ओरछा को शामिल किया गया है। नेक्स्ट है, कोविड नाइन्टीन के लिए टीका कोवैक्सीन के इस्तेमाल की अनुमति के लिए आवेदन किया गया और निम्न कथनों पर विचार करिए, इस तरह का क्वेश्चन है। कोवैक्सीन भारत में इस्तेमाल की अनुमति के लिए आवेदन करने वाला पहला टीका है। कोवैक्सीन का विकास पुणे के सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने किया था। भारत में किसी टीके के इस्तेमाल की अनुमति भारतीय औषधि महानियंत्रक द्वारा दिया जाता है। तो क्या आंसर इसका सही होगा? इसका आंसर सही होगा ये आपका भारत में किसी टीके के इस्तेमाल की अनुमति जो है भारतीय औषधि महानियंत्रक द्वारा दिया जाता है, मतलब थर्ड ऑप्शन इसका सही होगा। नेक्स्ट पॉइंट है, नेक्स्ट पॉइंट में लिखिएगा, नेक्स्ट पॉइंट में डिस्कस कर लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार निरोधक दिवस के बारे में बात करें तो ये आपका मनाया जाता है नाइन दिसंबर को, इंपॉर्टेंट नहीं है उतना ज़्यादा। अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति ने बेक डांस ब्रेक डांस को ओलंपिक खेल में शामिल किया, इसे आ, किस नाम से जाना जाएगा? तो किस नाम से जाना जाएगा? इसे बेरिंक के नाम से जाना जाएगा। ये इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है, फोर्ब्स पत्रिका ने वर्ष 2020 में दुनिया की 100 शक्तिशाली महिलाओं की सूची में शामिल किए गए भारतीय कौन है? तो ये आपका रेणु जगतियानी है। नेक्स्ट पॉइंट भी डिस्कस कर लेते हैं और क्या क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट पॉइंट है, नेक्स्ट है विश्व मानवाधिकार दिवस के बारे में बात करें तो विश्व मानवाधिकार दिवस जो है वो आपका 10 दिसंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट, सरकार ने पीएम वाणी योजना को मंजूरी दी है और कुछ कथन दिए हैं उनको, उन पर विचार करने की बात कही गई है। तो इसमें आ, इसके लिए सरकार जो है देश भर में एक करोड़ डाटा सेंटर खोलेगी, ये सही है। और इसके अलावा देश भर में ब्रॉडबैंड इंटरनेट के लिए सार्वजनिक वाईफाई नेटवर्क स्थापना की मंजूरी दी है, ये भी सही है। तो सेकंड और थर्ड ऑप्शन इसमें सही होगा, मतलब बी ऑप्शन इसका टोटली सही होगा। नेक्स्ट पॉइंट है, भारत ने नए संसद भवन की आधारशिला की स्थिति को रखी। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है और आपको पता होना चाहिए। क्लास जितने लोग कर रहे हैं उनको ये बात पता होगी। 10 दिसंबर 2020 का दिन था। अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस इस, इस ड्यूरेशन में अभी थोड़ा बहुत अपडेट हुआ है तो ये पूछा जाता है एलेवेंथ ऑफ दिसंबर को। नेक्स्ट है, वर्ष 2020 का युवा गणितज्ञों का नामानुजम पुरस्कार, रामानुजम पुरस्कार ब्राज़ील के गणितज्ञ डॉक्टर कैरोलिना ऑर्जो को प्रदान किया गया। और यह पुरस्कार कौन प्रदान करता है? तो कौन प्रदान करता है? ये करता है भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन। नेक्स्ट है, 10 दिसंबर 2020 को 100% जैविक कृषि बनने वाला देश का पहला केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? तो ये है आपका लक्षद्वीप, ये आपके एग्जामिनेशन में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट है, 10 दिसंबर 2020 को आईसीसी वनडे रैंकिंग में सबसे ऊपर से तीसरे स्थान पर क्रमवार कौन बल्लेबाज हैं? तो आपका हैं विराट कोहली, रोहित शर्मा और बाबर आजम। ये सही सीक्वेंस है, ये फिलहाल पूछा भी नहीं जाएगा आपके एग्जामिनेशन में। नेक्स्ट है, अंतर्राष्ट्रीय गुलामी उन्मूलन दिवस के बारे में बात करें तो ये आपका सेकेंड ऑफ दिसंबर को मनाया जाता है। चलिए, भारत ने जलवायु परिवर्तन पर पेरिस समझौते के लक्ष्यों को प्राप्त करने की एक शीर्ष समिति का गठन किया और निम्न कथनों पर विचार करिए। तो पर्यावरण सचिव आर पी गुप्ता इस समिति के अध्यक्ष होंगे। इसके अलावा सेकंड ऑप्शन, पेरिस समझौता आधिकारिक रूप से 1 जनवरी 2020 से लागू होगा, सही है। तो एक और दो इसका सही आंसर होगा। तो 28 क्वेश्चन तक हम लोगों ने कर लिया है, इसका ए ऑप्शन सही होगा, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट पेपर होगा उसमें हम लोग इसके आगे क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करेंगे। Thank you so much.